Hello guys, how are you? My name is Shivam Tyagi. Welcome to Study Funda. So here's the newspaper analysis for 15 days. तो ये 15 दिन का बढ़िया न्यूज़पेपर एनालिसिस बन गया, काफ़ी अच्छा बन गया इस बार। मैं एक एक दो दो दिन का बना रहा था, फिर मैंने सोचा कि आपको काम एक ही जगह आपको पूरा कंसोलिडेटेड 15 दिन का मिल जाए तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। और आप मेरे को अपने सजेशन दे सकते हैं कि मैं ऐसी फिफ्टीन फिफ्टीन डेज़ का बनाऊँ या आपको वही डेली वाला ही पसंद आता है। तो ये एक बस छोटा सा ट्रायल है कि आप लोगों को क्या पसंद आता है कि 15 डेज़ का मैं कंसोलिडेटेड एक साथ ही आपको दे दूं। देखिए, हमें व्यूज़ से मतलब नहीं है, मेन चीज़ है कि आपका फ़ायदा होना चाहिए। मैं डेली अगर 5 मिनट की वीडियो डालूँ और आप मेरे को सोचे कि मैं व्यूज़ के लिए कर रहा हूँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारा Study Funda का मेन मोटिव है कि आप लोगों का सिलेक्शन कराना। कभी भी Study Funda की पूरी टीम आप देखे होंगे, भले हमारे अभी <laughs> सब्सक्राइबर 1 लाख हुए, लेकिन कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि आप लोगों का नुकसान हो। सो आज हम चलते हैं अपने पहले न्यूज़ की तरफ। ठीक है, पहले न्यूज़ देखते हैं। Supreme Court collegium recommend Bhandari for chief justice post. तो अभी क्या चीज़ है कोलिजियम? तो आप याद रखिएगा, जब भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के वकीलों को चुना जाता है, जब भी उन्हें सीजीआई बनाया जाता है, तो उसमें कोई एग्जाम नहीं होता है। जैसे आईएएस बनना है तो भाई आप प्रॉपर यूपीएससी निकालिए, आईएएस का एग्जाम दीजिए, ऐसा हो आप बन जाओगे, आईएएस डीएम बन जाओगे। लेकिन अगर आपको सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है तो इसके लिए कोई एग्जाम की जरूरत नहीं है। इसमें होता है कोलिजियम। कोलिजियम क्या होता है? एक ग्रुप होता है। कोलिजियम इज अ ग्रुप जिसमें बहुत सारे जजेस बैठते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जजेस बनते हैं, उसमें से एक, एक क्या कहते हैं हमारे चीफ जस्टिस भी होते हैं, वो सब रिकमेंड करते हैं जजेस का नाम, और जो रिकमेंड करते हैं उन्हीं में से जज बनता है। ठीक है, तो collegium a forum which decide on appointment, भली अपॉइंटमेंट करनी हो किसी जज की या भली ट्रांसफर करना हो, तो कोलिजियम होता है। इसमें कितने लोग होते हैं? तो एक तो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे, एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और 5 सुप्रीम कोर्ट के जज, ये पांच, पांच सुप्रीम कोर्ट के जज, वो 4 सुप्रीम कोर्ट के जज और एक सीजीआई, ये टोटल 5 लोग होते हैं। एक तो सीजीआई होता है और 4 सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं जो डिसाइड करते हैं। ये क्या करते हैं, ये सजेस्ट, सजेस्ट दे, सजेशन दे देते हैं कि भाई हमने चुना है इन आदमी को। अपॉइंटमेंट कौन करेगा? याद रखिएगा, सबसे ज्यादा बड़ी पावर अपॉइंटमेंट कोई भी हो, अपॉइंटमेंट हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही करते हैं। तो ये जो नाम है ये केवल सजेस्ट कर देते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, और लास्ट में ये अपॉइंट जो करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। अच्छा, कोलिजियम में ये कहां से बात आई थी कि 5 लोग रिकमेंड करेंगे, तो इसके लिए याद रखिएगा इसमें 3 जज केस है। ऐसी 1 जज केस हुआ था, 2 जज केस हुआ था, 3 जज केस। 3 जज केस एक ये हुआ था जिसमें बोला गया था कि सुप्रीम किसी भी वकील को चुनने के लिए कोलिजियम सिस्टम को लाया जाएगा, जिसमें एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे और 4 जो है वो अदर जज होंगे। ठीक है, president merely approve CJI choice, तो प्रेसिडेंट अप्रूव करता है। अब यूपीएससी ऑलरेडी इसके ऊपर सवाल पूछ चुकी है। एक NJAC national judicial appointment committee, ये एक अमेंडमेंट पास करा था पार्लियामेंट ने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिसाइड कर दिया था। इसमें एनजेएसी में यही बोला गया था कि जो भी हम जज को बनाते हैं उसका प्रॉपर चैनल हो ना, ऐसे आप कोलिजियम कर लेते हो कि आपस में डिस्कस कर लेते हो कि इसको बनाना है इसको बनाना है, तो ये नहीं होना चाहिए। एनजेएसी को लाया गया था नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमेटी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिसाइड कर दिया। ऑलरेडी एनजेएसी और कोलिजियम के बीच के डिफरेंस के ऊपर सिविल सर्विस एग्जाम में सवाल आ चुका है 2019 और 2020 में, जो 2020 का मेंस का पेपर था जीएस टू का, उसमें एनजेएसी और कोलिजियम के ऊपर सवाल आ चुका है। आप जाके चेक कर सकते हैं, इसमें कोई झूठ बात नहीं है, तो अब भी ये आ सकता है। तो ये पूरी कहानी थी कोलिजियम की, मैं आपको आगे भी दिखा देता हूँ। अगर वो पूछ लेता है आपसे कि एनएजीएम ये NJAC national judicial appointment committee और कोलिजियम में क्या डिफरेंस है, तो देखिए कोलिजियम जो बेस्ड है ऑन थ्री जज केस, ये तो मैं आपको बता चुका हूँ कहाँ से आता है कोलिजियम का हिस्ट्री कहाँ से है। तो थ्री जज केस एक हुआ था, वहां से निकल के आता है। एनजेएसी कहां से आता है, तो सुप्रीम कोर्ट ने निकाला था ताकि इसको हम खत्म कर सकें। When passed by Lok Sabha on August 13 was passed by Rajya Sabha a day later. पहले लोकसभा से पास हो गया, फिर राज्यसभा से पास हो गया। इसमें यह बोला गया था कि जो भी हम जज को अपॉइंट करते हैं उसमें छह लोग होंगे जज को अपॉइंट करने के लिए। एक तो सीजेआई साहब ही होंगे, दो सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे, लॉ मिनिस्टर होगा, टू एमिनेंट पर्सन होंगे। उसमें यह नहीं बोला था कि भाई सारे सुप्रीम कोर्ट के, इसमें यह बोला था कि भाई हम आपके सीजेआई हैं तो आप उनको भी रख लीजिए, सुप्रीम कोर्ट के जज को भी रख लीजिए, भाई लॉ का मामला है तो लॉ मिनिस्टर को भी रखिए, और दो ऐसे लोगों को रखिए जो इसमें एमिनेंट जूरिस्ट हो, जिनको लॉ की अच्छी समझ हो। लेकिन इसको एकदम नकार दिया, आ, क्या कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट में चला गया था कोलिजियम एनजेएसी वाला मैटर, और इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिसाइड कर दिया था कि ये जो है ये बेसिक स्ट्रक्चर का हनन है। बेसिक स्ट्रक्चर आपको पता है बेसिक स्ट्रक्चर कहां से आता है, तो 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के कौन सा केस है, केशवानंद भारती केस, वहां पे बेसिक स्ट्रक्चर की बात हुई है। तो उन्होंने ये बोल दिया था कि एनजेएसी जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ जा रहा है, इसलिए हम इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिसाइड करते हैं। हैज नो कॉन्स्टिट्यूशन। हाँ, कोलिजियम का क्या है, कोलिजियम क्या है कि सीजीआई होता है और पांच चार लोग और होते हैं, ये वही चीज लिख रही है, इसकी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बैकिंग नहीं है, ये कहीं लिखा ही नहीं है कोलिजियम के बारे में, ना हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिख रहा है ना कहीं लिख रहा है, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बैकिंग नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में क्या लिखा गया, आर्टिकल 124 कहता है कि अपॉइंटमेंट जो किए जाएंगे वो प्रेसिडेंट करेगा इन कंसल्टेशन विद जज एज प्रेसिडेंट may deem necessary. तो हमारा जो आर्टिकल 124 है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये कहता है कि प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करेगा सीजी जजेस को, किसकी हेल्प लेगा, सीजेआई की, अगर वो चाहे तो सजेशन ले सकता है। क्रिटिक्स से it is a close door system which lacks transparency. ये सही बात है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कोलिजियम का निकलता है कि इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है। ट्रांसपेरेंसी क्यों नहीं है, क्योंकि हमें पता ही नहीं है। मान के चलिए हमें ये वाला जज पसंद है और जो पैनल बैठा है पांच लोगों का, उनको लगता है, उनको भी लगता है यही जज पसंद है, लेकिन ज्यादा क्वालिफाइड ये वाला जज है, ए वाला जज ज्यादा क्वालिफाइड है, बी वाला जज क्वालिफाइड नहीं है, लेकिन किसी का ट्रांसपेरेंसी तो है ही नहीं ना, कौन चूज कर रहा है, बस ये पांच लोग मिलकर चूज कर लेते हैं कि भली वो चाहे इसको चूज करें, भली वो चाहे इसको चूज करें। तो इसमें आता है लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, आप ये भी लिख सकते हैं। तो एक अच्छा आप ऐसे या जो फेवर और फेवर और अगेंस्ट वाली जो बात होता है वो आप मेरे को लिख सकते हैं, मेरी आप इंस्टा पे मेरे को भेज सकते हैं, जो चाहे बच्चे आंसर लिख के इसका, ठीक है। ये पूरी न्यूज थी जो मेरे को समझानी थी। आगे चलते हैं, कौन अपॉइंटमेंट हो रहा है कौन नहीं हो रहा है ये कभी नहीं पूछता है, जो यूपीएससी वाले लोग हैं वो डेप्थ सवाल पूछते हैं। तो ये पूरी बात थी कोलिजियम की। आगे चलते हैं, Demand for MG NREGA work soften. तो एमजी नरेगा का जो वर्क था, इस एमजी नरेगा क्या है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act होता है। ये 2005 का एक्ट है। इसमें ये बोला गया है कि 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट देंगे। कहां पे देंगे याद रखिएगा, केवल रूरल एम्प्लॉयमेंट की बात हुई है, इसमें कभी भी अर्बन एम्प्लॉयमेंट मतलब शहरी एम्प्लॉयमेंट की बात नहीं हुई है। सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको फंसाता है यही एक स्टेटमेंट आ जाएगा कि मनरेगा जो है वो रूरल और अर्बन दोनों के लिए है, नहीं, एमजी नरेगा जो है वो केवल और केवल रूरल एम्प्लॉयमेंट के लिए है। इसमें 100 दिन का पक्का काम आपको मिलता है। और जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज है कि इसमें हमने देखा है कि हमेशा दिक्कतें आई हैं एमजी नरेगा में। अब मान के चलिए कैसी भी दिक्कतें, एक तो इसमें मतलब जो है वो जो काम मिलता है वो अच्छा काम नहीं होता, मतलब उसमें कोई प्रॉपर नहीं, खुदाई का काम करवा रहे हैं, कुछ भी काम करा रहे हैं, तोड़ा ताड़ी का काम हो रहा है, कोई भी प्रॉपर काम, स्किल्ड काम नहीं होता है इसमें। सबसे पहली बात तो ये दिक्कत है। दूसरा इसमें क्या दिक्कत है कि जो हम पैसा देते हैं वो वुमेन्स और जो मैन है उन दोनों को अलग-अलग बढ़ता है। भाई सरकार तो दोनों को बराबर नजरिए से देख रहे हैं, लेकिन ऐसा पाया गया कि वुमेन को जो दिया जाता है मात्र दो सौ रुपए दिया जाता है और मैन को शायद दो सौ साठ या दो सौ सत्तर रुपए अभी चल रहा है। तो ये बहुत दिक्कत है कि मैन और वुमेन में भेदभाव किया जाता है। फिर कुछ स्टेट अच्छा चलती है, कुछ स्टेट बेकार चलती है। तो ये पूरी कहानी है एमजी नरेगा की स्कीम की। ये पूछे कैसी स्कीम है, तो एक्ट के थ्रू आई है, एमजी नरेगा एक्ट था टू थाउजेंड फाइव का, उससे आया है। अभी देखा गया था जब हमारे यहाँ लॉकडाउन लगा था कोविड में, तो एमजी नरेगा में बहुत ज़्यादा लोग इंक्लूज कर, इंक्लूजन चलने लग गए थे। क्यों? क्योंकि उनकी जॉब चली गई थी। लेकिन अब फिर से देख रहे हैं कि ये जो है वर्क सॉफ्टन का मतलब है कि धीरे धीरे काम जो है वो ढीला होता जा रहा है, ठीक है। तो ये पूरी कहानी है एमजी नरेगा की। एमजी नरेगा दो तीन जगह और मतलब फेमस ही है एमजी नरेगा, इसको आप ये नहीं बोल सकते कि फेमस नहीं है, ठीक है। अब हम चलते हैं एक और आगे की तरफ। ये एमजी नरेगा पे कुछ और पॉइंट हैं जो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं अपनी तरफ से, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, जिस बच्चे को अच्छा लगे, अगर किसी को पढ़ने का मन है तो यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। ये एमजी नरेगा जो है एसडीजी गोल्स को भी कंप्लीट करता है, जो हमारे गोल्स हैं, जो SDG goals, sustainable development goal, उसके सारे नो पॉवर्टी, जीरो हंगर, ये सारे जो गोल तो ज़्यादा हैं, जो जो ये कवर करता है, यहाँ केवल उन्हीं का नाम लिखा हुआ है। एमजी नरेगा से क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, असेट क्रिएशन होगा, एग्रीकल्चर वेजेस बढ़ेंगे, एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन होगा, अपलिफ्टमेंट होगा, रिडक्शन होगा माइग्रेशन का, रूरल पॉवर्टी, गरीबी कम होगी, क्रिएशन ऑफ सस्टेनेबल एसेट, यही वाली बात हो रही है, ये असेट जो है वो डेवलप होंगे। तो आप सारे पॉइंट अगर एमजी नरेगा पे वो बोलता है तो आप ये सारे पॉइंट लिख सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। India rank third globally in forest area gain survey. अब इसमें जो बात चलती है, अभी आपको पता है हमारा फॉरेस्ट सर्वे हुआ है, इंडिया का जो फॉरेस्ट है वो इंक्रीज किया गया है। लेकिन एक सवाल आता है जो सबसे ज़्यादा ऑलरेडी एक एग्जाम में पूछा जा चुका है कि इंडिया जो है वो कवर करता है 25% ऑफ फॉरेस्ट एरिया, कि 25% से ज़्यादा है या 25% से कम है। तो याद रखिएगा इंडिया का केवल 24% है, 25 नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो अटकाया जाता है वो 25 और 24 पे ही अटकाया जाता है, तो मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं। तो इंडिया का केवल 24% एरिया जो है वो क्या कहते हैं हमारे फॉरेस्ट एरिया में आता है। टॉप टेन कंट्रीज की बात करेंगे तो सबसे ऊपर आता है ब्राजील, याद रखेंगे सबसे जिसमें सबसे ज्यादा फॉरेस्ट जो है वो है ब्राजील, इसमें 59% है। बस आपको एक ही याद रखना है, ये इसके सबसे ज्यादा है। इंडिया के कितने हैं? इंडिया के 24 है, ठीक है, ये इंडिया का है, इन दोनों को याद रखना है। अच्छा ये बताएंगे इंडिया में जो फॉरेस्ट है वो सबसे ज्यादा किस टाइप का फॉरेस्ट है, जैसे डेंस फॉरेस्ट है, ओपन डेंस फॉरेस्ट है, कैनोपी है, कैनोपी, ये सारे फॉरेस्ट के टाइप्स होते हैं। तो आपको बताना है इंडिया में जो फॉरेस्ट है वो सबसे ज्यादा इनमें से कौन सा फॉरेस्ट है। बहुत एक सवाल, शायद बहुत पुराना सवाल है, पूछा जा चुका है, सबसे, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कौन सा है और सबसे ज्यादा जो इंक्रीज हुआ है फॉरेस्ट कवर में, जो इंक्रीज हुआ है फॉरेस्ट कवर में वो सबसे ज्यादा कहाँ हुआ है। ये ऑलरेडी मैं तीन चार दिन पहले जो न्यूज आई थी जनवरी वाली, उसमें मैं करा चुका हूँ पूरा कि सबसे ज्यादा जो इंक्रीज हुआ है फॉरेस्ट कवर वो कहाँ पे हुआ है, ठीक है, ये आप मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। आगे चलते हैं। हाँ, और ये जो रिपोर्ट निकाली जाती है Indian state of forest report बोलते हैं, Indian state of forest report I S S O F R बोलते हैं। ये जो है बाइनियल रिपोर्ट है, मतलब दो साल में एक बार निकाली जाती है। आप प्लीज ये भी याद रखिएगा, दो साल में एक बार निकाली जाती है बाइनियल फॉरेस्ट। और इसमें फॉरेस्ट, ट्री कवर, इन सब की डेफिनेशन का भी मतलब बताया गया है, Indian state of forest report बोलते हैं। आगे चलते हैं। Ethanol help sugar mill clear areas, arrears बोलते हैं फॉर फार्मर्स। तो इथेनॉल क्या होता है? इथेनॉल कुछ नहीं होता, इथेनॉल एक बाय प्रोडक्ट है। जब भी हम शुगर केन, जब भी हम गन्ने को आप देखिए मिल पे लेके जाएंगे तो उसका जूस निकाल लिया जाता है और एक बाय प्रोडक्ट बनता है जिसे हम इथेनॉल कहते हैं। तो इथेनॉल क्या होता है, ऐसा बायोफ्यूल काम करता है कि हम इसको ब्लेंड कर सकते हैं किसी भी पेट्रोल या डीजल के साथ, जिससे क्या होगा हमारी प्रोडक्टिविटी अच्छी आ जाएगी और हमारा पेट्रोल डीजल जो है वो कम यूज होगा। इंडिया में ऑलरेडी जो सेंटर ने टारगेट फिक्स कर रखा है ट्वेंटी परसेंट हमें इथेनॉल ब्लेंडिंग करनी है बाय टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। याद रखेंगे ये हमारा टारगेट है कि ट्वेंटी परसेंट हमें ब्लेंड करना है, कब तक, टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक, ये हमारा टारगेट है। और इंडिया ऑलरेडी अचीव कर चुका है ट्वेल्व परसेंट इथेनॉल पेट्रोल में और फिफ्टीन परसेंट इथेनॉल पेट्रोल में। ये ई ट्वेल्व ई फिफ्टीन अभी इंडिया में चल रहा है। Ethanol blending target is ten percent. तो ये इतना ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं, केवल टारगेट याद रखिएगा कि इंडिया का जो टारगेट है बीस परसेंट है by two thousand twenty five. Act ethanol act as a biofuel. एक इसमें टर्म और इथेनॉल के अलावा एक और बायो प्रोडक्ट निकलता है जिसे हम बोलते हैं मोलेसिस, ये भी यूज होता है। Molasses as a binding agent, जब भी आपने मोल्ड वोल्ड बनते देखे होंगे ना, आ, क्या कहते हैं जो मिट्टी के बनते हैं उसमें मिक्स किया जाता है, एज अ बाइंडिंग एजेंट काम करता है। आगे चलते हैं। हाँ, इसमें एक जो मेरे को और बताना है, बायोफ्यूल कितने टाइप के होते हैं, तो याद रखेंगे first generation, second generation, third generation, fourth generation, चार टाइप के बायोफ्यूल होते हैं। वो पूछ लेता है यार, मैंने ऐसे सवाल देखे हैं कि आप बताइए कि एल्गी जो है वो किस टाइप का, कौन से जनरेशन है, थर्ड जनरेशन है, फोर्थ जनरेशन है, या वो लिख देगा कि इसमें से बताइए कि थर्ड जनरेशन का बायोफ्यूल कौन सा है। तो फर्स्ट जनरेशन का जो बायोफ्यूल होते हैं वो आते हैं एडिबल बायोमास, जिसमें एडिबल जो होते हैं, जो खाने वाले पदार्थ होते हैं बायोमास, वो आते हैं। सेकंड जनरेशन में आते हैं नॉन एडिबल, जिन्हें हम खा नहीं सकते, जैसे वुड, स्ट्रॉ, ग्रास वेस्ट, ये सेकंड जनरेशन है। थर्ड जनरेशन में आता है एल्गी, ये एल्गी वाले आते हैं। फोर्थ जनरेशन में आते हैं pyrolysis, solar to fuel, engineered algae, gasification. तो ये सारी बात है, ठीक है।
तो ये टोटल चीजें आपको याद होनी चाहिए। फर्स्ट जनरेशन में फूड आइटम, सेकंड जनरेशन में non food item, third generation में एल्गी वाले, फोर्थ जनरेशन में पायरोलिसिस या ब्रेक थ्रू जो इंजीनियर्ड एल्गी बनती हैं या सोलर टू फ्यूल जो मिक्सचर बनते हैं वो सब आते हैं। तो ये आपकी जानकारी के लिए याद करके जाइएगा। मैं जो यहाँ चीज़ बता रहा हूँ काफ़ी साल का एक्सपीरियंस आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ, जो सवाल पूछे जाते हैं, वरना मैं यहाँ ये न्यूज़ में इतनी यहीं तक छोड़ देता, मेरे को क्या जरूरत थी ये ऐड करने की, क्योंकि इससे सवाल होता है, कभी भी इससे सवाल नहीं होगा, या तो इसमें बस यही टारगेट के पूछ लेता है कब तक कवर करना है, और इससे कुछ भी नहीं पूछेगा। Ethanol blending of 8.1% achieve, target was 10%। तो इस साल का टारगेट था 10%, ओवरऑल टारगेट तो हमारा 2025 तक का ही है, 20% हमें ब्लेंड, ब्लेंड मतलब मिक्स करना है और कुछ नहीं है। आगे चलते हैं। Adopt UNCITRAL for cross border insolvency. तो ये यूनिक्ट्रल क्या है? तो यूनी C I T R L, इसको बोलते हैं UN commission on international trade law. UN commission on international trade law. इसमें कुछ नहीं है, इसमें यह है कि मान के चलिए विजय माल्या को पकड़ लेते हैं हम। विजय माल्या हमारे देश से बाहर भाग गए, अब उनकी जो हियरिंग चल रही है वो बाहर के विदेशों के आ, क्या कहते हैं कोर्टों में चल रही है। तो ये सरकार, हमारी इंडियन गवर्नमेंट ये बोल रही है कि ऐसा लॉ होना चाहिए कि बाहर भी अगर ट्रायल चले किसी भी मतलब मुलजिम का, जिसने भी इंसॉल्वेंसी करी हो, वो मतलब उसकी बात मान्य हो, उस कोर्ट की बात मान्य हो। तो economic survey has called for a standard framework for cross border insolvency, कि कोई भाई यहाँ कुछ करता है और दूसरे देश में भाग जाता है, at present does not have instrument, क्योंकि अभी हमारे पास ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट है ही नहीं कि हम क्रॉस बॉर्डर इंसॉल्वेंसी को रोक सकें। तो बस आपको याद रखना है यूनिसीआईट्रल, इसकी फुल फॉर्म याद रखनी है। और क्या कहते हैं ये किसके, इसके चार प्रिंसिपल हैं, एक्सेस, रिकॉग्नाइजेशन, कॉर्पोरेशन, कोऑर्डिनेशन, और it has been adopted by 49 country, 49 country के ज्यादा अडॉप्ट हो चुका है, और ये यूएन का ही पार्ट है, यूएन का ही पार्ट है, आपको ये भी याद होना चाहिए। बस इससे ज्यादा इसको मतलब अभी इतना डेप्थ में याद करने की जरूरत नहीं, बस न्यूज थी तो मैंने इसलिए इसको कवर कर दिया। ठीक है, आगे चलते हैं। Tamil Nadu urges Kerala to increase outflow from Siruvani dam. तो बस तमिल, ये कहाँ का डैम है आपको याद रखना है, सिरुवनी डैम। तो केर, ये तमिलनाडु और अर्जेस केरला की बात है, तो आपको बस इस डैम का लोकेशन याद होनी चाहिए। तो केरला का ये डैम है, आपको बस इसकी लोकेशन याद होनी चाहिए और इससे ज्यादा याद करने की कुछ जरूरत नहीं। आगे चलते हैं। Japan adopt resolution on China right situation. तो चाइना, अब ये क्या है, जापान ने एक रिजोल्यूशन अडॉप्ट कर दिया कि चाइना में क्या सिचुएशन है उसको related. Japan parliament rare resolution, concern क्या दिखा रहा है, कंसर्न दिखा रहा है यूगर। यूगर क्या है, एक मुस्लिम कम्युनिटी है, मुस्लिम कम्युनिटी है, याद रखेंगे। ये जियोंग जिंग जियांग रीजन में रहती है, जिंग जियांग एक रीजन है, वहां पे रहती है। इनका बहुत सारा मतलब इनको बहुत प्रताड़ित हो रहे हैं वहां पे। एक मुस्लिम कम्युनिटी है जो अगर आपसे पूछ भी लेते हैं कि यूगर जो कम्युनिटी है वो कहाँ की है, इसका सवाल सिंपल होगा, आंसर जो होगा चाइना होगा। दूसरी जो बात की गई है वो हांगकांग। तो आपको याद होना चाहिए हांगकांग जो है वो इस पर डिस्कशन होता रहता है कि हांगकांग चाइना का पार्ट है नहीं है। तो याद रखेंगे हांगकांग जो है वो लीज पे है, मतलब उसको इंडिपेंडेंट मिला हुआ है कि फोर्टी, वो फिफ्टी ईयर्स की इसको इंडिपेंडेंट मतलब लीज मिली हुई थी कि ये अपना कॉन्स्टिट्यूशन खुद डिसाइड कर सकता है। तो इसको हम बोलते हैं वन कंट्री टू सिस्टम। एक तो वन कंट्री कौन सी है, चाइना, लेकिन टू सिस्टम मतलब तो एक तो सिस्टम जो है वो चाइना के लिए और हांगकांग के लिए अलग सिस्टम है। तो क्या कहते हैं 2049 तक यही सिस्टम चलाता चलता रहेगा। 2049 के बाद डिसाइड किया जाएगा कि हांगकांग का क्या होगा। हांगकांग जो है वो पर्ल रिवर पर है, याद रखेंगे पर्ल रिवर। एक सवाल ये भी पूछा जा चुका है कि हांगकांग की लोकेशन क्या थी, तो हांगकांग की लोकेशन जो है पर्ल रिवर के ऊपर है, ठीक है। इससे ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। जापान रिजोल्यूशन लाया, कोई काम का नहीं है, अपने काम के दो वर्ड थे। हांगकांग क्यों इंपॉर्टेंट है वो मैंने बता दिया, यूगर क्यों इंपॉर्टेंट है तो यूगर जो है मुस्लिम कम्युनिटी है जिनके साथ बहुत ज्यादा प्रताड़ना होती रहती है, मतलब इनको तो मारा काटा जाता है चाइना में। लेकिन आपने देखा होगा कभी भी जितने मुस्लिम नेशन है वो कभी इसका विरोध ही नहीं करते हैं। मेरे को समझ में नहीं आता क्यों ऐसा करते हैं भाई। अभी इंडिया में अगर कुछ भी होता है तो जब शुरुआत में कह देते हैं कि, कि कश्मीर में मुस्लिमों के साथ ऐसे प्रताड़ना हो रही है, कश्मीर में ये हो रहा है, लेकिन आप देखिए यूगर कम्युनिटी के साथ इतना बुरा हो रहा है, लेकिन कोई भी देश मान के चलिए सबसे इंपॉर्टेंट तो टर्की, इंडिया में कुछ भी करता है तो टर्की सबसे पहले मुंह उठा के बोल देता है। टर्की एक ऐसी कंट्री है ना, मुस्लिम कंट्री है, जो हमेशा आप देखिएगा पाकिस्तान के साथ खड़ी हो जाती है, जबकि इंडिया ऑलरेडी सपोर्ट करता रहता है। अभी पिछली बार भी जो पठानकोट का हमला हुआ था, कहाँ हुआ था, तो टर्की जो है वो टर्की जो है पाकिस्तान का साथ दे रहा था। तो मेरे को समझ में नहीं आता टर्की कभी भी चाइना से क्यों नहीं कुछ बोलता है, जबकि वो वहां पे भी तो मुस्लिम कम्युनिटी रहती है, जबकि इंडिया में इतने ज्यादा मुस्लिम कम्युनिटी रहती है, फिर भी इंडिया को मतलब ओआईसी का पार्ट नहीं है। ऑर्गेनाइजेशन जो इस्लामिक कॉर्पोरेशन है इंडिया में सेकंड लार्जेस्ट शायद I think Muslim community रहती है, लेकिन इंडिया जो है वो ओआईसी का पार्ट नहीं है। बताओ कि जहां पे सारी इस्लामिक कंट्री मिलकर डिसाइड करती है। अब ये पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, क्या ही बोले। आगे चलते हैं। Amnesty labels Israel an apartheid state, ये मैंने न्यूज़ क्यों इंपॉर्टेंट मानी है, इसमें जो एक वर्ड का यूज हुआ है अपार्थाइड, ये क्या होता है, system of institutional racial segregation, ठीक है। इसमें मतलब मैं आपको सिंपल बता देता हूं, सिंपल क्या होता है कि एमनेस्टी क्या होती है, पहले तो एमनेस्टी मैं बता देता हूँ। एमनेस्टी एक ह्यूमन वॉयलेशन, जो ह्यूमन राइट वॉयलेशन है उन सबको चेक करती है कि भाई यहाँ पे ह्यूमन राइट्स हैं या नहीं है। और ये अपार्थाइड का मतलब होता है कि हम सेग्रीगेट कर देते हैं लोगों को, सेग्रीगेट मतलब छांट देते हैं लोगों को on grounds of race, on grounds of race कि वो किस प्रजाति के हैं। तो अभी क्या हुआ है, ये इसराइल को क्यों करा है, इसराइल को इसलिए करा है, यहाँ दो लोगों के बीच में हमेशा तनी तनी रहती रहती है, एक तो इसराइलीज, दूसरे पैलेस्टीन्स। अब क्या हुआ है कि इसराइल में जितने पैलेस्टीनियन लोग रहते हैं उनको इजरायली जो लोग हैं वो एकदम इंफीरियर मानते हैं कि हमसे नीचे हैं। जैसे हिटलर के टाइम पे हिटलर जो है वो जर्मनी वाले लोगों को अच्छा मानता था, बाकी सारे जो इजरायली लोग रहते थे वहां पे, पहले इसराइल के जो बंदे हैं, जो इसराइल कम्युनिटी के जो बंदे हैं वो इधर ही जर्मनी में ही रहते थे, लेकिन हिटलर जो है वो इन लोगों को बहुत बेकार मानता था कि ये तो हमसे इंफीरियर है, इनको भगा दिया था। मतलब इन्हीं के साथ जो प्रताड़ना हुई थी हिटलर ने करी थी वो इन्हीं लोगों के साथ करी थी। तो आज क्या हो रहा है, आज ये हो रहा है कि जो इसराइल में जो पैलेस्टीनियन लोग रहते हैं उनके साथ भी इंफीरियर ट्रीट हो रहा है, तो उसी का नाम है अपार्थाइड स्टेट, कि यहाँ पे लोगों को सेग्रीगेट किया गया on the grounds of race कि ये इंफीरियर है, ये अच्छी, ये हमसे बुरा है, ये हमसे अच्छा है। तो इसराइली लोग पैलेस्टीनियन को मानते हैं इंफीरियर, इसीलिए इसको अपार्थाइड स्टेट घोषित किया गया है। इस वर्ड का अपने आप बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि इसका मीनिंग भी बताइए, या इस वर्ड को आप कहीं पे भी अपने इंटरव्यू में या ड्यूरिंग अपना सेकंड पेपर में यूज कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने ये आपको न्यूज बताई। आगे चलते हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज कि फरवरी में आपका बजट भी आया था, 1 से 15 तारीख की मैंने न्यूज़ कवर करी है। बहुत लोग सोचेंगे सर आपने बजट का कुछ नहीं बताया, तो हाँ बजट का मैंने कुछ नहीं बताया क्योंकि बजट आपके काम का नहीं है। आप यूपीएससी सिविल सर्विस की तैयारी नहीं कर रहे हैं। मेरे को कमेंट आ रहा था सर आप बजट के बारे में क्यों नहीं बता रहे हैं, तो आप यूपीएससी सिविल सर्विस नहीं पढ़ रहे हैं, आपको निकालना है assistant commandant का एग्जाम, तो उसमें इतने सवाल होते ही नहीं है। बजट आप क्यों फालतू में बजट पढ़ोगे, फिर इकोनॉमिक सर्वे भी कल बोलोगे कि सर इकोनॉमिक सर्वे भी पढ़ाओ, तो वो सब आपके काम का नहीं है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड नहीं करा है। ठीक है, आगे चलते हैं। इलेक्टोरल बॉन्ड वर्थ इतने करोड़ सोल्ड इन जनवरी। तो भाई इलेक्टोरल बॉन्ड इतने सारे बिक चुके हैं, क्यों बिके हैं? क्योंकि इलेक्शन था। तो क्या होता है इलेक्टोरल बॉन्ड? कुछ नहीं होता, एक तरह का बॉन्ड होता है। जैसे मैं हूं तो मैं क्या करूंगा, मैं बैंक में जाऊंगा, कौन सी बैंक देती है, तो ओनली एसबीआई। एसबीआई ही एक बैंक है जो इलेक्टोरल बॉन्ड इशू करती है। तो मैं जाऊंगा एसबीआई के पास, मैं एसबीआई को बोलूंगा तो मुझे एक हजार रुपए का एक बॉन्ड दे दो, इलेक्टोरल बॉन्ड। किसका? मैं एसबीआई को बता दूंगा कि भाई मेरे को बीजेपी को देना है, बीजेपी गवर्नमेंट को देना है और मेरे को एक हजार का इलेक्टोरल बॉन्ड इशू कर दो। तो एसबीआई मेरे को एक हजार बॉन्ड, एक हजार रुपए का बॉन्ड इशू कर देगी और वो पैसा जो है वो बीजेपी को चला जाएगा। अब ये कि किसने, जैसे मैं हूं तो एसबीआई वाले कभी भी बीजेपी को नहीं बताएंगे या किसी भी सरकार को नहीं बताएंगे कि ये पैसा कहां से आ रहा है, उन्हें भी नहीं पता। ये एनोनिमस पैसा हो जाता है कि उसको बीजेपी वाले को पता ही नहीं है कि ये पैसा मैंने दिया है, तो इसको बोलते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड। इसमें जो खास बात है वो ये है कि हमेशा ही हजार रुपए के टर्म्स में इशू होते हैं, या तो हजार में होंगे या दस हजार में होंगे या एक लाख में होंगे या दस लाख में होंगे, ये इसी में ही होते हैं। ये केवल इलेक्टोरल बॉन्ड कौन, किस, किस किस पॉलिटिकल पार्टी को दे सकते हैं, तो ये केवल हम उन्हीं पॉलिटिकल पार्टी को दे सकते हैं जिन्होंने लास्ट इलेक्शन में कम से कम वन परसेंट वोट पड़ाओ। ये केवल उन्हीं पार्टी को, ऐसा नहीं है कि आज चाहो कि भाई मैंने आज अपनी नई पार्टी खोल दी और मेरे पे मेरे को इलेक्टोरल बॉन्ड शुरू हो जाएंगे, नहीं, ये केवल उन्हीं पार्टी को मिलेगा जिन्होंने लास्ट इलेक्शन में करीब कम से कम वन परसेंट वोट जिनको पड़ा हो उनको ही इलेक्टोरल बॉन्ड मिलता है। ये केवल एसबीआई ही जो एक है, क्या कहते हैं, बैंक, वो इशू कर सकती है। फिफ्टीन डेज का टाइम मिलता है जिसमें इशू किया जाता है और साल में चार क्वार्टर, क्वार्टरली इशू होता है, क्वार्टरली इशू होता है। तो ये कुछ कुछ चीजें हैं जो आपको याद होनी चाहिए। इसके बारे में बहुत क्रिटिसिज्म होता है कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो एनोनिमस है, बहुत अंधा पैसा जा रहा है, ये है, उसमें हमें नहीं फंसना है। वो भी एक अच्छा सवाल है, उसके लिए मैं हो सकता है अलग से एक आपको आ, बता ही दूंगा इलेक्टोरल बॉन्ड पे क्या क्या पॉइंट्स हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं इसको कवर नहीं कर रहा हूं। मैं यहीं तक जितना आपका पेपर वन के लिए इंपॉर्टेंट है वो मैंने बता दिया, ठीक है। केवल एसबीआई इशू करती है, ये मैंने बता ही दिया। वन परसेंट वोट वाली बात याद रखिएगा, हजार के डिनोमिनेशन में होते हैं, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं।
Indian diplomat to boycott Beijing games, तो क्यों हुआ ऐसा, क्यों हुआ है कि अभी जब भी हमारे ओलंपिक गेम्स होते हैं, जब भी हमारे ओलंपिक गेम्स होते हैं तो उसमें एक टॉर्च होती है, तो टॉर्च को मतलब पकड़ पकड़ के घुमा जाता है। तो अभी क्या हुआ था कि ये जो टॉर्च थी, मतलब एक मशाल टाइप की होती है, उसको घुमाया जाता है। तो अभी जो विंटर ओलंपिक होने वाले हैं बीजिंग में, तो जो चाइना वाले हैं, चाइना ने वो मशाल उस सोल्जर के हाथ में दे दी जिसने गलवान, गलवान जो वैली हुई थी, गलवान वैली में जिसने बहुत लोगों को मारा था, गलवान वैली में जो क्लैश हुआ था चाइना के साथ, तो उसने जो अभी हमारी लड़ाई हो गई थी चाइना के साथ, तो ये वही सोल्जर है जिसने गलवान वैली में मतलब गोलियां मतलब मारा था, तो वो वहां का टॉर्च बियरर है, टॉर्च बियरर है। तो इसीलिए इंडिया ने भाई मना कर दिया कि वो इसका कोई भी मतलब क्या कहते हैं, इंडियन डिप्लोमेट ने बॉयकॉट कर दिया कि हम नहीं जाएंगे। यहाँ तक कि जो हमारा दूरदर्शन है उसने ये भी यहाँ तक मना कर दिया कि जो भी टेलीकास्ट, जो भी ओपनिंग सेरेमनी होगी या क्लोजिंग सेरेमनी होगी उसको हम लाइव नहीं करेंगे। तो ये आप एक अच्छा पॉइंट मान सकते हैं, डिप्लोमेटिक लेवल पे मान सकते हैं कि डिप्लोमेटिक लेवल पे हम अच्छा काम कर रहे हैं, डिप्लोमेटिक लेवल पे। या अगर इंडिया चाइना के बीच की बात हो तो प्लीज ये पॉइंट जरूर यूज कीजिएगा कि रिसेंटली हमने ऐसा कदम उठाया है एट अ डिप्लोमेटिक लेवल, ठीक है। ये केवल मैं इसलिए बता रहा हूँ, ये ऐसे नहीं बता रहा हूँ कि आप मतलब ये आप अब बहुत बच्चे बोलेंगे सर ये हमारे किस काम का है आप जो पढ़ा रहे हो, ये बच्चों आपके इस काम का है कि आप इस न्यूज़ को भले आप अपने इंटरव्यू में भी याद कर सकते हैं या इंटरव्यू से ज़्यादा ये आप अपने पेपर टू में इंडिया चाइना रिलेशन पे अगर कुछ आता है तो उसमें आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। Celebrating hundred year of Bhimsen Joshi, तो हंड्रेड ईयर्स हम भीमसेन जोशी का मना रहे हैं, तो याद रखेंगे भीमसेन जोशी जो है वो म्यूजिक से किससे रिलेटेड है, बस आपको ये चीज़ याद रखना है, म्यूजिक से रिलेटेड है बस। म्यूजिक और इससे ज़्यादा याद करने की कुछ जरूरत नहीं है, ये न्यूज़ थी इसलिए मैंने बता दिया इनकी क्या क्या इन्होंने मतलब काम करा, वो इतना सवाल नहीं होता, बस आपसे एक सवाल में पूछ सकता है कि भीमसेन जोशी किस चीज़ से रिलेटेड हैं, तो याद रखेंगे भीमसेन जोशी जो हैं वो म्यूजिक से रिलेटेड हैं, बाकी न्यूज़ not that important. आगे चलते हैं। Jaffna fisherman hold protest opposing Indian trawling, तो अभी जाफना में जो फिशरमैन है उनको उनका प्रोटेस्ट चल रहा है क्योंकि इंडियन लोग मतलब ट्रॉलिंग वहां आते रहते हैं तो क्लैश रहता है। अब जाफना कहाँ जगह है, तो जाफना हमसे पूछ सकता है कि जाफना कहाँ की जगह है, तो जाफना जो श्रीलंका की जगह है, ये देखिए यहाँ पे एकदम टिप पे। अब इससे क्या होता है, जो इंडियन के मछुआरे हैं और जो श्रीलंका के मछुआरे हैं वो भाई आमने सामने आ जाते हैं, तो उनका क्लैश रहता है कि इस एरिया में भाई कौन फिश पकड़ेगा। तो ये मेन बात वही चल रही है कि कभी श्रीलंका वाले जो पुलिस वाले हैं वो हमारे को पकड़ लेते हैं, हम श्रीलंकन वालों को पकड़ लेते हैं, तो मेन दिक्कत यही आती रहती है। तो जाफना, यहाँ पे एक जाफना पोर्ट भी है, आप याद रख सकते हैं जाफना पोर्ट। इसको इंडिया जो है पहले जाफना पोर्ट को खरीद रहा था कि, कि भाई जाफना में हम अपना पोर्ट बनाएंगे, फिर यहाँ चाइना आ गया तो वहां बात कट गई। यहाँ कोलंबो पोर्ट है तो आप ये कोलंबो पोर्ट को भी याद रख सकते हैं किस जगह पे। बस आपको जाफना टर्म याद रखना है किससे रिलेटेड है, श्रीलंका से रिलेटेड है, बस आगे याद रखना।
Telangana government make elaborate arrangement for PM visit today. तो भाई ये तेलंगाना में एक स्टैचू बनाया गया है, सेकंड लार्जेस्ट स्टैचू है, फर्स्ट लार्जेस्ट नहीं है, सेकंड लार्जेस्ट स्टैचू है, 2016 फीट का है। किसका है? श्री रामानुजाचार्य का है, श्री रामानुजाचार्य। इनका नाम याद रखेंगे, किस आ, मतलब आ, किससे, किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं, तो याद रखेंगे वैष्णविस्ट, वैष्णविस्ट सेंट हैं, वैष्णविस्ट जो भगवान विष्णु को मानते हैं, वैष्णविस्ट सेंट बोलते हैं, और इनको अद्वैतचार्य भी बोलते हैं, अद्वैत, अद्वैतचार्य इस नाम से भी इनको जाना चाहता है। तो आप ये दो वर्ड याद रखेंगे किससे रिलेटेड है, और क्या कहते हैं श्री नाम, इनका कहाँ ये इनॉग्रेशन हो रहा है, तो तेलंगाना में, तेलंगाना में हो रहा है। सेकंड लार्जेस्ट को हम बोलते हैं statue of equality, statue of equality Telangana में है, सेकंड लार्जेस्ट है। और क्या कहते हैं किस ट्रेडिशन से बिलोंग करते हैं, वैष्णविस्ट ट्रेडिशन से बिलोंग करते हैं। और ये पंच लोहे की मूर्ति बन रही है, ये मैंने आपको बता दिया। अद्वैताचार्य से भी इनका दूसरा नाम है, और ये सब मैंने बता दिया। और मैं क्या बताऊं इसके बारे में, इनके बारे में, टू थाउजेंड सिक्सटीन फीट की ये स्टैचू है और अच्छी टूरिस्ट साइट बन सकती है। आगे चलते हैं, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी नाम याद रखिएगा। Twenty second law commission to study UCC. अब ये यूसीसी क्या है? यूसीसी का मतलब है uniform civil code. Uniform civil code किसमें बोला गया है? तो आर्टिकल 44 याद रखेंगे, आर्टिकल 44 जो आज का हमारा डीपीएसपी है, directive principle of state policy, उसमें ये बोला गया है कि भाई इसमें बात की गई है। अभी लॉ कमीशन क्या होता है? लॉ कमीशन बताइए किस टाइप की बॉडी है, तो याद रखेंगे लॉ कमीशन ना तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, सबसे इंपॉर्टेंट। बहुत लोग बहुत क्या मतलब जिस बच्चे से पूछो ना वो कंफ्यूज ही रहता है। अगर मैं लॉ कमीशन बोलूंगा ना वो इसे हमेशा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बोलेगा। तो याद रखेंगे you law commission not a constitutional body, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। जब भी सरकार को लगता है तो सरकार इसका गठन कर देती है और ये टेम्परेरी होता है, सबसे इंपॉर्टेंट टेम्परेरी। जब इसका काम हो जाता है तो इसको हम बंद कर देते हैं। लॉ कमीशन टेम्परेरी है, ये केवल सजेशन देता है, सजेशन देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप ये ये काम करिए, और जो सजेशन है वो नॉन मैंडेटरी है कि सरकार चाहे तो उनको अमल में ला सकती है और सरकार चाहे तो उन्हें अमल में नहीं ला सकती। सबसे पहले लॉ कमीशन कब आया था? तो लॉ कमीशन जो सबसे पहले आया था वो 1833 में आया था, जो चार्टर एक्ट, जो हमने चार्टर एक्ट में आपको ऑलरेडी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा चुका हूं, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ी हो जाके पढ़ सकते हैं, मेरी ऑलरेडी वीडियोस पढ़ी हुई हैं। और जो बच्चे चाहते हैं मैं दोबारा से मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाऊं, कि उन्हें दोबारा से मेरे से पढ़ना है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर मेरे को ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं हिस्ट्री आपको दोबारा से रिवाइज करा दूंगा, मॉडर्न हिस्ट्री मैं ऑलरेडी एक बार पढ़ा चुका हूं। तो ये सेकंड जो लॉ कमीशन की बात आई थी, ये चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में आई थी, जिसमें लॉर्ड मकॉले, जो लॉर्ड मकॉले थे, सबसे फर्स्ट टाइम उसने ही लॉ कमीशन का गठन किया था। और ये मकॉले ये, ये हमारी जो सीआरपीसी है इनको लेके आया, और जो हमारी नॉर्मल आईपीसी है वो भी मकॉले के टाइम पे आई है। तो ये सारे ये लेके आए, ठीक है। बस इससे यही न्यूज़ थी जो थी जो मैंने बता दी। आप चाहते हैं मॉडर्न हिस्ट्री को पढ़ाऊं तो मैं आप कमेंट सेक्शन दी लिखिएगा, अगर बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं तो मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा। आगे चलते हैं। Villager resist sanctuary tag for langur habitat.
तो नेचर नेबर्स जो थे गोल्डन लंगूर हैबिटेट के वेस्टर्न, ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, क्या कहते हैं, गुवाहाटी में। तो मतलब एक सेंचुरी है, एक मतलब नॉर्मल डिस्ट्रिक्ट है, तो स्टेट गवर्नमेंट चाहती है कि उसे क्या कहते हैं सेंचुरी बना दिया जाए भाई, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रहते हैं, क्या रहते हैं, गोल्डन लंगूर। याद रखेंगे कौन से, किस सेंचुरी की बात हो रही है, ककोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट, ककोई जाना, याद रखेंगे आसाम का पार्ट है, आसाम और भूटान का पार्ट है। और ये जो गोल्डन लंगूर है ये शेड्यूल वन में आते हैं। शेड्यूल वन जो है सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन होती है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 याद रखेंगे, ठीक है। ये शेड्यूल वन में आते हैं। शेड्यूल फाइव में कौन आते हैं? शेड्यूल फाइव में आते हैं वर्मिन एनिमल, जिनको हम मार सकते हैं। और ये वर्ल्ड 25 मोस्ट इंडेंजर्ड पिरामिड है। ये जो गोल्डन लंगूर है ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं, इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। बस आपको ये नाम रखना है, कहाँ का है, ककोई जाना रिजर्व फॉरेस्ट, ठीक है। ये आसाम का है और भूटान में भी मतलब थोड़ा थोड़ा एरिया जो है इनका भूटान में भी, मतलब आसाम का ही मेन एरिया है। और गोल्डन लंगूर कहाँ पाए जाते हैं? आसाम में भी पाए जाते हैं और भूटान में भी पाए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल इंडिया में पाए जाते हैं, तो भूटान में भी पाए जाते हैं। और ये कम्युनि-, ये फॉरेस्ट राइट एक्ट ये 2006, इसको अभी अलग है, मतलब मैं इतना डिटेल में जाऊंगा आपके किसी काम का नहीं है। मैं आपको पढ़ा सकता हूँ कि फॉरेस्ट राइट एक्ट को हम डुएलर्स एक्ट भी बोलते हैं, इसका क्या काम होता है, ये होता है वो होता है, तो मेरे किसी काम का, मतलब आप लोगों के किसी काम का नहीं है, तो इसलिए मैं इसको डिटेल में नहीं बता रहा हूँ। जितना आपसे पूछा जाएगा उतना ही मैंने बताया है कि ये किस किस शेड्यूल में आते हैं, कहाँ कौन सा फॉरेस्ट पाया जाता है। बस आगे चलते हैं। Many seat redrawn in Jammu Kashmir delimitation draft. तो बहुत सारी सीट्स बनाई गई, डीलिमिटेशन किया जाता है हर 10 साल बाद, जनरली करना पड़ता है कि हर सेंसस, जब भी सेंसस होगा तो उसके बाद डीलिमिटेशन एक्सरसाइज होती है। डीलिमिटेशन एक्सरसाइज होती है कि मान के चलिए अब हमारी दो यूटी बन गई कि अब हमें कितने पॉपुलेशन पे एक एमपी बनाना है, कितने पॉपुलेशन से हमें सीट लड़वानी है, तो उसके लिए डीलिमिटेशन का ड्राफ्ट तैयार हो गया। बस आपको याद रखना है कि हर सेंसस के बाद किया जाता है, ऐसा नहीं है कि हमेशा किया गया हर सेंसस के बाद, नहीं, कुछ कुछ कभी कभी नहीं भी किया गया है, तो कुछ कुछ एक्सेप्शन भी है। बस आपको इतना याद रखना है, इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे इतना डीलिमिटेशन। आप अभी तक सवाल नहीं पूछा गया, मेरे को नहीं लगता इससे इतना सवाल बनने के चांसेस हैं, ठीक है, इसलिए मैं इसको ज्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, जितना मैंने बताया बस उतना ही काफी है। Sariska where the strip of success, तो सरिस्का टाइगर रिजर्व <laughs> बताने की जरूरत नहीं है कहाँ पर है। तो ये सिक्स जो है tiger launch about six month ago वहां पे काउंट की गई, तो पाया गया कि धीरे धीरे सरिस्का टाइगर रिजर्व में बहुत ज्यादा इनके क्वांटिटी बढ़ रही है। Tiger population now 25 years after they become extinct in the reserve. तो अब मतलब कभी-कभी तो ये बोल देते हैं कि बहुत ज्यादा बढ़ रही है, कभी-कभी बोल रहे हैं कि बहुत कम हो जाती है, तो ये हमेशा डाउट रहता है। Tiger population the wild life sanctuary has gone up to 25 while the resource being provided to create water hole. तो अभी मतलब पहले इसमें इंट्रोड्यूस किया गया था, अब वहां पे जो है 25 हो चुका है। एक जो इससे सवाल बनता है, एक तो एम स्ट्रिप्स।
एम स्ट्रिप्स, ये क्या होता है? एम स्ट्रिप्स एक टेक्निक है जिससे हम टाइगर की काउंटेशन, टाइगर को काउंट करते हैं। एक आपसे पूछा जाता है सबसे ज्यादा टाइगर कहाँ पाए जाते हैं, तो सबसे ज्यादा जो टाइगर पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं एमपी में। एमपी में कहाँ पाए जाते हैं? Panna tiger reserve. Panna tiger reserve में बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, जो कि एमपी में। बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं पूछा जाएगा इसमें। और प्रोजेक्ट टाइगर क्या है, कब शुरू हुआ था, वो ऑलरेडी मैं कई बार स्लाइड्स में आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि सबसे पहला कौन सा प्रोजेक्ट टाइगर का पार्ट था, और टाइगर सेंसस हर चार साल बाद होता है, कौन करता है, एनटीसीए करता है, ये ऑलरेडी मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, तो इसको मैं अभी नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। जो बच्चे मेरे साथ कंटिन्यू पढ़े हैं उन सबको पता है कि ये जो न्यूज़ है, मेरे साथ पढ़ने का बेस्ट बात यही लगता है बच्चों को कि मैं जो न्यूज़ है वो एक दूसरे से दिन इंटरकनेक्ट होती है, मतलब आज वो न्यूज़ आई वो कल भी आएगी, तो मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि भाई ये मैं बता चुका हूँ, ये आप एक जाके रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। ओनली वन इन फोर Udan routes arrived after three year. तो अब ये क्या था, उड़ान क्या है, उड़े देश का आम नागरिक। ये मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की एक स्कीम थी जिसमें ये बोला गया था कि इन्होंने कुछ रूट्स आइडेंटिफाई करे थे कि जहां पे फ्लाइट चालू की जाए बहुत सस्ते दाम पे। तो जितने भी इन्होंने चार रूट मान के चलिए बनाए, इन्होंने चार रूट बना दिया, जैसे कि एक रूट ये है, एक रूट ये, एक रूट ये, एक रूट ये है। लेकिन तीन साल बाद स्टडी की गई तो ये पाया गया कि इन चारों रूटों में से बस एक ही रूट है जिसपे मतलब अच्छे से सर्वाइव, जो अभी तक जिंदा रह पाया है, बाकी के सारे रूट जो हैं वो खत्म हो गए। इसमें जो बात हो रही थी वो वीजीएफ की बात होती थी, वायबिलिटी गैप फंडिंग। इसमें क्या होता है कि सरकार कुछ पैसा देगी, कुछ पैसा हम देते थे और पूरा जो गैप था फंडिंग वो जो प्लेन को चलाने के लिए वो कंप्लीट हो जाती थी। तो इससे क्या होता था कि जो नॉर्मल यूजर है उसको सस्ता पड़ता था, आप ये समझ सकते हैं कि सब्सिडी मिल जाती थी। तो ठीक है, तो आपको बस इसका नाम याद रखना है, उड़ान स्कीम किससे रिलेटेड है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन से रिलेटेड है। और क्या कहते हैं, चार में से एक ही मतलब अभी तक ये सर्वाइव कर पाई, आपने सेकंड पेपर में कभी भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। Tripura Bru people will be resettled by March says minister. तो त्रिपुरा की जो ब्रूस के जो पीपल है, ब्रू एक ट्राइबल कम्युनिटी है जो मतलब आई थी, बाहर से आई थी, तो अब ये कहाँ कहाँ रहते हैं, त्रिपुरा में रहते हैं। बस आपको याद रखना है ब्रू जो है वो कहाँ की कम्युनिटी है, अब ये जो है त्रिपुरा की कम्युनिटी है, ठीक है। बस इससे ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, मैं ये नहीं बता रहा कि वो कहाँ से आए थे, कैसे रह रहे थे। फिलहाल ये कहाँ रह रहे हैं, त्रिपुरा में रह रहे हैं बस। और इससे ज्यादा कुछ मत पढ़िएगा, मैं बहुत शॉर्ट में बता रहा हूँ, जो न्यूज काम की नहीं है वो नहीं है काम की, क्लियर मैं बोल रहा हूँ। Satkosia making fresh attempt to become a suitable tiger habitat. तो Satkosia the tiger that was relocated from the Kanha reserve forest, Kanha भी MP, to the Satkosia tiger reserve in Orissa. तो ये टाइगर रिजर्व याद रखेंगे, सतकोसिया टाइगर रिजर्व। आज मैंने आपको दो तीन टाइगर रिजर्व के नाम बताए हैं, एक तो पन्ना बता दिया, कान्हा बता दिया, रणथंभौर बता दिया, अब सतकोसिया में मैं बता रहा हूँ। ये भाई डायरेक्ट पूछे जाते हैं टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, वाइल्ड लाइफ फॉरेस्ट कहाँ पे है, तो याद रखेंगे सतकोसिया टाइगर रिजर्व जो है वो कहाँ पर है, वो है उड़ीसा में, ठीक है। इसमें लाया गया था टाइगर और फिर वहाँ फ्रेश अटेम्प्ट हो रहा है कि यहाँ और ज़्यादा से ज़्यादा टाइगर लाए जाएं, बाकी और किसी काम का नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं।
Rare insect sighted in Seshachalam. तो शेषाचलम हिल में एक रेयर टाइगर वो इंसेक्ट पाया गया है, ड्रैगन फ्लाई ब्लैक पर्चर, ये ब्लैक पर्चर है, ये पाया गया है। कहाँ पाया गया है? शेषाचलम हिल्स में पाया गया है। शेषाचलम हिल देख लीजिए यहाँ पे। बहुत बच्चे बोलते हैं सर आप लोकेशन नहीं दिखाते, तो भैया मैं ये देखो लोकेशन भी दिखा रहा हूँ, ठीक है, ये लोकेशन भी दिखा दी। ये तिरुपति में पाई गई है मेनली, तो मेरे को लगता है हाँ। तो शेषाचलम कभी कभी क्या होता है ना, बहुत सारी हिल्स को वो लाइन से लगवा लेता है, तो इसलिए मैंने आपको ये भी दिखा दिया कि कैसा दिखता है। तो शेषाचलम, नीलगिरी, नीलगिरी जो है वो बाउंड्री पे है, तीन जो स्टेट्स हैं उनकी, ये वाली स्टेट कर्नाटक, केरल और ये पौंडी, अरे तमिलनाडु, इन तीनों की बाउंड्री पे पाया जाता है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। ये गल्फ ऑफ मन्नार है, ये अगस्त मलाई बायोस्फीयर रिजर्व है, और शेषाचलम हिल्स ये रही, शेषाचलम बायोफॉरेस्ट भी है। तो बस मैंने आपको लोकेशन भी दिखा दी, यहाँ पर रेयर इंसेक्ट मिला है, बस इसका नाम याद रख सकते हैं आप, ब्लैक पर्चर इसका नाम है, जो कि एक ड्रैगन फ्लाई है, बस इससे ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं। Green bond to have long tenure says centre. तो ग्रीन बॉन्ड की बात की गई है, sovereign green bond is a part of government overall borrowing. तो ये बोला गया है कि ग्रीन बॉन्ड जो है, ग्रीन बॉन्ड क्या होता है? ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर, जो भी हरित क्रांति, हिंदी में बोल देते हैं हम हरित क्रांति, इन ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर, मान के चलिए हमें पेड़ उगाना है, या आपने देखा होगा रोड के बीच में पेड़ उगे रहते हैं, साइड में घास उगी रहती है, तो उसके लिए सरकार ने बॉन्ड्स निकाले थे। तो इनकी टाइम लिमिट बढ़ाने की बात हो रही है कि इनको थोड़ा सा टाइम बढ़ा दो ताकि लोगों को ज़्यादा इंटरेस्ट आए, ज़्यादा उनको पैसा मिले, तो ये बात की गई है। अभी ऐसे इसमें कोई मतलब इसमें आ, मतलब परमानेंट बात नहीं हुई है, केवल ऐसा बोला गया है। ये जो है ये इनको हम बोलते हैं rupee denominated bonds, rupee denominated green bonds को, कि मतलब रुपी की फॉर्म में चेंज हो जाएंगे, तो इसी के लिए हम बोलते हैं इनको रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स। ये लॉन्ग टेन्योर के लिए वो होते हैं, वैसे भी लॉन्ग टेन्योर के लिए होते हैं, और इनका टेन्योर बढ़ाने की बात की गई है। आगे चलते हैं। Santi Shri Pandit is a first women vice chancellor of JNU. तो आपको इनका नाम याद रखना है, क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट वोमेन वाइस चांसलर है। ए, जब ये आई थी ना, इनका अपॉइंटमेंट हुआ, उसके बाद एक ट्विटर का अकाउंट बना गया था इनके नाम पे, जिसके लिए इन्होंने मना कर दी कि मैं भाई ट्विटर का अकाउंट नहीं चलाऊंगी, ये वाला मैं अपना पर्सनल अकाउंट ही चलाऊंगी, मैं वाइस चांसलर वाला नहीं चलाऊंगी, क्योंकि ट्विटर पे बहुत पंगे होते रहते हैं जेएनयू में। तो इनका ऐसा भी स्टेटमेंट आ चुका है। तो आपको नाम याद रखना है बस इनका, शांति श्री पंडित, जो कि पहली वोमेन वाइस चांसलर है जेएनयू की। आगे चलते हैं। Universalise maternity benefit scheme sees activities. तो यूनिवर्सलाइज की बात की गई है, क्यों? क्योंकि अभी सरकार क्या बोलती है, जब भी बच्चा पैदा होता है तो प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना PMMVY, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, इसके तहत पांच हजार रुपए दिए जाते हैं केवल पहले चाइल्ड के लिए, फर्स्ट चाइल्ड के लिए। तो सरकार कह रही है कि ऐसा आप क्यों कर रहे हो, और दूसरे चाइल्ड के लिए तभी पैसा मिलता है तब वो एक लड़की हो। फिर से बोल देता हूं, इसमें क्या बोला गया कि फर्स्ट चाइल्ड के लिए तो भले लड़का हो लड़की हो किसी को भी हो पांच हजार रुपये मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन सेकंड चाइल्ड अगर आपके होता है आपको तभी पैसा मिलेगा जब वो लड़की हो, if it is a girl तभी मिलेगा, लड़का होगा नहीं मिलेगा। ऐसा सरकार क्यों करती है? ऐसा सरकार इसलिए करती है ताकि जो हम गर्ल्स को जो मार देते हैं ना, मारे ना कि भाई कि थोड़ा बहुत पैसा देके किसी भी गर्ल की जो लाइफ है उसको सेव किया जा सके। तो इसमें दिया जाता है Janani Suraksha Yojana under which nearly one thousand is given for institutional birth so that a woman get six thousand. तो पांच हजार रुपए तो आपको प्रधानमंत्री मातृत्व योजना में मिल जाते हैं, प्रधानमंत्री मातृत्व योजना में, और एक हजार रुपए जो है वो जननी सुरक्षा योजना, जननी सुरक्षा योजना में मिलते हैं। तो ऐसे टोटल छह हजार रुपए मिलते हैं जब भी एक बच्चा पैदा होता है उसको, ठीक है। तो ये छोटी सी न्यूज थी, कितने रुपए मिलते हैं, कैसे मिलते हैं, वो मैंने आपको बता दी, और इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है इस न्यूज में। आगे चलते हैं। Santishree Pandit first women vice chancellor of JNU, ये मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं, उससे ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। तो ये सारी न्यूज़ थी जो पंद्रह दिन की इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। मैं अब कुछ भी आपको दे दूं तो वो किसी बात का नहीं है। अब आप भी मतलब कहीं और से पढ़ते हो, खुद से पढ़ते हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग यही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपसे पूछी जा सकती है। और हमारी मैगजीन आती रहती है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। उसमें हम स्पोर्ट्स का भी अलग से एक सेक्शन बना देते हैं ताकि स्पोर्ट्स से भी कोई सवाल हो तो आपका काम हो जाए। ये न्यूज़ फिर मेरे को लगता है कि बच्चे कहते हैं कि सर ये केवल एक ही दिन पढ़े हैं, दो ही दिन पढ़े हैं, कि इसके लिए इंपॉर्टेंट है? ये इंपॉर्टेंट है हर बच्चे के लिए जो भी assistant commandant या एफ की तैयारी कर रहा है, क्योंकि यहाँ मैं पेपर वन के अलावा पेपर टू का भी बहुत पढ़ाता हूँ। पेपर टू के लिए आपको सारे पॉइंट यहीं तैयार करा देता हूँ। सो जिनको भी मेरे को आंसर भेजना है, कोई अच्छा ऐसे भेजना हो, चेक करवाना चाहते हैं, तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Shivam underscore Tyagi underscore S T, तो आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं। Also follow Study Funda on Telegram, Instagram, so you can get the latest update. सबसे इंपॉर्टेंट, जितने भी बच्चे देख रहे हैं वो प्लीज कमेंट में बताइएगा कि मैं ये फिफ्टीन डेज वाला कॉन्सेप्ट चालू करूं या वो आप चाहते हैं कि मैं डेली ही आपको न्यूज एनालिसिस दूं, भले पांच मिनट की दूं लेकिन डेली दूं, तो बता दीजिएगा, तो हम उसी कॉन्सेप्ट पे आ जाएंगे। नहीं तो आपकी न्यूज मैं खत्म नहीं होने दूंगा, पंद्रह पंद्रह दिन बाद तो न्यूज आती ही रहेगी। अगर आप चाहते हैं डेली आए तो डेली बताइएगा, ठीक है। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Signing off today, take care, bye bye.